नए कॉलेज भवन का जहां निर्मान हुराय उसके पास में एक पोखर है उस पोखर में गायला वस्ता में एक नील गाय पड़ी हुई है जहां उस नील गाय के एक पैर में दो जिगे छर्रे के निसान दिखाई दे रहे हैं जहां कुछ गौसेबा के सहेते ग्रामीन लोग यह मौझूद हैं जिन्होंने बन विवाग टीम को सूचना दिये करीब एक गंटा हो गया है बन विवाग टीम नहीं आई है लेकिन कामा थाना पुलिसी यहां मौके पर पहुंच गई है कामा टाउन चौकी परवारी भगवा सिंग अपने जापते के साथ मौके पर पहुंच हैं और अपने संबंदित अधकारियों को मामले से अवगत करा दिया है लेकिन बन विवाग टीम के मौके पर नहीं पहुंचने के चलते लोगों में आक्रों से हम जानते हैं या कुछ इस्थानिये लोग मौजूद हैं क्या गटना है पूरी और गटना को लेकर क्या मामला ह पहले हमें सूचना मिली के ऐसे बिलोंद रोड पर कॉलेज के पीछे एक नील गाय में गोली मार दिये तो हमने यहां के मोखे पर आयर आकर के हमने रेंजर साब को फौन किया एक गंटा से अधिक हो गया है अब तक वहां से कोई भी नहीं आया फिर हमने थाने पर फौन किय पौन किया रेंजर साब को तो रेंजर साब बोले आप उनका इलाज करा दो और आपको मैं पैसा दे दूंगा बात यह कहके कर दिया लेकिन अभी तक यहां पर कोई नहीं आया यह पानी में पड़ा हुआ है नील गाए और तरफ रही है यह तो इसका मतलब बन्वबाक की बड़ी लापर वाई यह मौके पर नहीं आ रहे हैं और पैसा देनी की बात कर रहे हैं लापरवाई तो वैसा यह कोई पहली गटन नहीं है, ऐसी गटना होती ही रहती है, इनकी तो ऐसे लापरवाई के कारण यह तडब तडब कर जियान छोड़ देते हैं जब नील गाये गायेल अवस्ताम हैं उसमें इसमें यह चर्रय हैं यह चर्रय पेर में अगले पेर में पिछले पेर में जगे जगे चर्रय के निसान है एसी आप जब यह मौके पर पहुचे तो आपको भी यह पोखर में 2 अज prac बढ़ रहाए गोली मारी है इसमें और गोली लगते ही यहीं गिरपड़ा और यहीं तडपड़ा जब इसे यहीं तडपड़ा आए पानी में अभी यहां कुछ इस्ताने लोग कह रहे थे कि यहां दुपैर को फायरिंग की आवाज भी सुनी थी दमाके की आवाज होई थी क्या मामला यह हैं ऐसे बोल र पानी में ही ठड़प रही है कामा थाना पुलिस से कामा टाउन चो की प्रवारी भगवत जी हैं मौके पर अपनी टीम के साथ आ गए है जानते हैं बगवत जी से पूरा मामला क्या है बगवाजी क्या है एगटना पूरी आपने देखें जो अपना रोजड़ा है वो जिसका डोक्त साब अभी देखकर उपचार कर रहे हैं कि इसमें चोट किस चीज की माहम है कुछ लोग पाहिरिंग की बता रहे हैं जिस चर्वे के से निसान लगए अब यह पूरी जानकारी अपने डोक्त साब के मात्यम से जानकारी करके बताएं कि हो सकता है चर्री भी उ समय में आजाते हैं अभी इंतजार कर रहे हैं करें एक गंटे से समय अधिक हो गया बन्विबाग को सूचना दिये आप यहां पहुंच चोके हैं और लेकिन वह नहीं आए हैं चलो और दोबारा हम तो संपर करेंगे उनके रिए वह आ जाएंगे यह थे कामा टाउन चौकी परवारी बगवा जी जिन्होंने बताया है कि लगातार बन्विबाग टीम से संपर्क किया जा रहा है बन्विबाग टीम को यहां बुलाया जाएगा लेकिन अभी काफी लंबा समय हो गया है बन्विबाग टीम नहीं आई है और नील गाय पानी में पड़ी पड़ी रहा है और लापरवा बन्विबाग के अधकारियों को बिरुद्ध अब कोई कारवाई करता है या ऐसे ही आगे भी गटनाओं में लापरवाई यह बन्विबाग की टीम करती रहेगी